नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज आपके सामने खड़ी है MG Astor, अपने सेगमेंट की कॉम्पैक्ट एसयूवी, सीधे कॉम्पिटिशन देती है Hyundai Creta, Kia Seltos, Honda Elevate और मारुति ग्रैंड विटारा जैसी गाड़ियों को। अगर इसके स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो दस लाख बयासी हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप जाता है अट्ठारह लाख उनहत्तर हज़ार एक्स शोरूम तक। और ये है इसका latest launch black storm edition, जहां पे आपको पूरी गाड़ी अंदर से बाहर तक ब्लैक देखने को मिल जाएगी, जैसे कि आपने क्रेटा में नाइट एडिशन और हैरियर में रेड एंड डार्क एडिशन देखा था। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके Exterior से लेकर Interior तक, इंजन, Features, then price के बारे में। And special thanks to BEEAAR MG Faizabad road Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any MG cars, visit this showroom. तो एस्टर का ये ब्लैक स्टॉर्म एडिशन इसके सिर्फ मिड स्मार्ट वेरिएंट में देखने को मिलता है। इसमें टोटल पांच इवेंट्स आते हैं, style, super, smart, sharp and shavvy. आप इसको मैनुअल और सीवीटी ट्रांसमिशन में ले सकते हैं। वैसे तो एस्टर में आपको दो तरह के इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, 1.5 लीटर का नेचुरल पेट्रोल और 1.3 लीटर का टर्बो पेट्रोल। लेकिन ब्लैक स्टॉर्म में सिर्फ आपको एक इंजन ऑफर किया गया है, 1.5 लीटर का नेचुरल पेट्रोल, जिसमें आपको 110 bhp की पावर और 144 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। अब बात करते हैं इसकी की की, तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी, जिसके अंदर लॉक, अनलॉक, बूट खोलने का बटन, पीछे आपको MG की ब्रांडिंग और रेड कलर के एसेंट्स देखने को मिल जाएंगे। जो दूसरी वाली की है सेम आपको स्मार्ट की ऑफर की जाएगी। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के Exterior से, फिर चलेंगे इसके Interior में। तो फ्रंट से स्टार्ट करते हैं, तो सेंटर में आपको MG की ब्रांडिंग, MG का लोगो देखने को मिल जाएगा। इस वाले वेरिएंट में आपको कोई 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलता है। एंड ग्रिल भी देखेंगे पूरी तरह से चेंज हो चुकी है ब्लैक स्टॉर्म एडिशन में। रेगुलर एस्टर में जाते हैं तो वहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट वाली ग्रिल देखने को मिल जाती है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स आपको ऑफर किए जाएंगे। ऊपर आपको डीआरएस, उसी के ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। एंड काफ़ी बढ़िया से आपको थ्रो मिलने वाला है। अंदर भी देखेंगे क्रिस्टल वगैरह देखने को मिल जाएंगे। नीचे आपको फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट दी जा रही है, जो कि हेलोजन में आपको मिलने वाली है। जब आप सामने बैठ के देखोगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेसिया नजर आने वाला है। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 180 मिलीमीटर्स का है। नीचे आपको जो स्किड प्लेट वगैरह भी है पूरी ब्लैक फिनिश में रखी गई है, जिसकी वजह से और भी प्रीमियम सी लग रही है। एंड बोनट देख लीजिए, काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेल्स और पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। जब आप इसके टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो वहाँ पे आपको 360 degree camera, front parking sensor जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं MG Astor के अंदर। आप चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ और साइड से देखते हैं क्या कुछ चेंजेस हुए हैं इसके ब्लैक स्टॉर्म एडिशन के अंदर। तो साइड प्रोफाइल से भी देख लीजिए, काफी गजब के लुक्स आपको मिलेंगे ब्लैक स्टॉर्म एडिशन के अंदर। पूरी गाड़ी ब्लैक रखी गई है। अगर डायमेंशंस की बात की जाए तो तैंतालीस सौ तेईस एम एम लेंथ है, अठारह सौ नौ एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ पचास एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको सत्रह इंच के अलॉय ऑफर किए जाएंगे MG की ब्रांडिंग, MG के लोगो के साथ में। ब्लैक फिनिश में टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको डायमंड कट मिलता है। इतना कुछ सस्पेंशन का ट्रेवल है। यहाँ पे अलॉय व्हील्स, MG की ब्रांडिंग, रेड कलर का कैलिपर है। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पंद्रह, पचपन, आठ, सत्रह का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है। एंड व्हील्स के ऊपर देखेंगे काफ़ी पतली सी क्लैडिंग यहाँ पे देखने को मिल जाएगी।
अब बात करते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो आपको मिलते हैं बॉडी कलर्ड टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट के साथ में आते हैं, लेकिन ये हेलोजन में electrically adjustable and electrically foldable है। गाड़ी के अंदर बैठ के आराम से आप इनको एडजस्ट कर सकते हो, फोल्ड कर सकते हो। गाड़ी के व्हील बेस की बात की जाए तो पच्चीस सौ पचासी एम एम का है। स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है इसके कैबिन के अंदर। एंड ये इसके ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स, यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट, रिक्वेस्ट सेंसर सब कुछ देखने को मिल जाता है। इसका जो बी पिलर है आपको मिलता है मैट ब्लैक फिनिश में। अगर रूफ की बात की जाए तो मैं आपको दिखा चुका हूँ, पैनोरामिक सनरूफ, रूफ रेस और पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। यहाँ पे आपको ये डोर गार्निश भी देखने को मिल जाएगी। चारों पहियों में आपको डिस्क ब्रेक मिलती है एमजी एस्टर के अंदर, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड पीछे भी आप पूरे में क्लैडिंग देख सकते हो। यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल, 48 लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। वारंटी की बात की जाए तो तीन साल और साठ हज़ार किलोमीटर की वारंटी मिलती है आपको एमजी की तरफ से। आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। आप चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ, तो रियर से भी देख लीजिए काफ़ी प्रीमियम से आपको लुक्स मिलेंगे, मतलब देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। अगर रूफ से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपको shark fin antenna, roof rails, panoramic sunroof, यहाँ पे आपको स्पॉइलर, उसी के बीच में आपको हाई माउंट शॉप लैम्प, यहाँ पे आपको डिफॉगर, यहाँ पे आपको वाइपर की प्लेसमेंट। नीचे की बात की जाए तो एमजी की ब्रांडिंग है, उसी के नीचे आपको एस्टर की बैजिंग देखने को मिल जाती है। अब बात की जाए इसके टेल लैम्प्स की, जो आपको पूरा एलईडी मिलने वाले हैं एंड देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। इसी के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको जेड एस की बैजिंग, यहाँ पे आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, तीन पॉइंट्स आप देख सकते हो। उसी के नीचे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। ये इसके रिफ्लेक्टर्स एंड यहाँ पे आपको ये क्रोम ट्रीटमेंट जो कि इसके लुक्स को और भी इन्हेंस कर देता है। नीचे आपको सिल्वर फिनिश में इसके पेड, जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है मैं आपको बता चुका हूँ एक सौ अस्सी मिलीमीटर्स का है। और इसके टॉप एंड वेरिएंट में आपको एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है, एडास जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। आप चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो इस लोगो को जैसे आप अंदर प्रेस करेंगे तो इसका बूट एक्सेस हो जाता है। अगर स्पेस की बात की जाए तो चार सौ अट्ठासी लीटर का बूट स्पेस यहाँ पे दिया गया है, अच्छा खासा स्पेस है। नीचे की बात करें तो यहाँ पे मिलता है आपको स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाती है। सोलह इंच के व्हील रहेगा, यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी रेशियो वाली सीट्स मिलती हैं। यहाँ पे आपको बूट लाइट एंड यहाँ साइड में भी आपको स्पेस मिलता है जिससे कि आप छोटा मोटा सामान यहाँ पे भी रख सकते हो। ऊपर आपको मिलती है पार्सल ट्रे। अब चलिए इसके बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो यहाँ पे आपको body colour door handles, chrome treatment भी देखने को मिल जाता है। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो ब्लैक स्टोर में पूरा ब्लैक रखा गया है। ऊपर देखेंगे यहाँ पे आपको डोर ओपनर, ये सिल्वर फिनिश, यहाँ पे पाउंडर के कंट्रोल्स, यहाँ पे सॉफ्ट टच फिनिश, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। रियर कैबिन में इतना कुछ आपको leg room, knee room, head room दिया जा रहा है। पीछे आपको मिलते हैं तीन तीन हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे, एडजस्टेबल है। फैब्रिक की सीट्स मिलेंगी, ऊपर आपको मिलती है पैनोरामिक सनरूफ। आप चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। इतना कुछ आपको नी रूम मिलता है, पूरा लेग रूम आप देख लो। थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा सा है। मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। सेंटर में आपको रियर एसी वेंट्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको दो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, ये थोड़ा सा हम्प आपको मिलता है। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल, यहाँ पे आपको एलईडी लाइट दी गई है। पीछे आपको तीन तीन हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। सेंटर में आर्मरेस्ट दिया गया है। इसी में आपको दो कप होल्डर मिलते हैं जिनको आप फोल्ड भी कर सकते हो। अब बात करते हैं इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, जो आपको पूरा ब्लैक फिनिश में मिलता है और रेड कलर के एसेंट्स यहाँ पे दिए गए, जिसकी वजह से और भी प्रीमियम लगता है। सामने आपको 10.1 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा और अभी आप देख रहे हैं इसके सीवीटी ट्रांसमिशन को, आप इसको मैनुअल ट्रांसमिशन में भी ले सकते हैं। आप चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे, वहाँ पे बैठ के एक एक चीज़ को कवर करते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलेगा रिक्वेस्ट सेंसर। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको पूरा ब्लैक फिनिश में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको डोर ओपनर, लॉक अनलॉक का बटन, सिल्वर फिनिश, यहाँ पे सॉफ्ट टच फिनिश, पावर विंडो के सारे कंट्रोल्स, नीचे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैबिन की बात करें तो इतना कुछ आपको स्पेस मिलता है। आगे वाले जो दो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। काफ़ी बढ़िया सी सीट्स मिलती हैं फैब्रिक की। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए और अंडर थाई सपोर्ट आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा इन सीट्स में। यहाँ से हाइट, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं सीट्स को। नीचे आपको सीवीटी के पैडल्स, यहाँ से फ्यूल कैप, यहाँ से अपना बोनट खोल सकते हो। ओ आर बी के कंट्रोल्स, हेडलाइट लेवलर, ये इसके एसी के वेंट्स रेड कलर के एसेंट्स के साथ में। यहाँ पे आपको पूरा ये कार्बन फिनिश देखने को मिल जाती है। आप चलिए अंदर बैठते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ पूरा नज़ारा दिखने वाला है। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका क्लस्टर। तो ऐसी कुछ आपको मिलती है स्मार्ट की, जिसको हम रखेंगे साइड में, बिकॉज यहाँ पे मिलता है आपको engine start and stop button. जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो आपको फुली डिजिटल क्लस्टर देखने को मिल जाता है। बीच में आपको बड़ी सी टीएफटी मिलती है जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। लेफ्ट साइड आपको मिलता है स्पीडोमीटर, राइट साइड आपको टैकोमीटर और इस एमआईडी को आप यहाँ से कंट्रोल कर पाओगे। Trip A, trip B, mileage range, TPMS वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साइड्स में आपको फ्यूल गेज और इंजन टेम्परेचर देखने को मिलता है। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की, जो आपको डी कट शेप में मिलेगा। पूरा लेदर फिनिश में एमजी की ब्रांडिंग यहाँ पे मिलेगी। मल्टीमीडिया के सारे कंट्रोल्स यहाँ पे हैं और इधर आपको एमआईडी के सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। ये इसके लाइट्स के कंट्रोल, यहाँ पे आपको वाइपर के कंट्रोल्स मिलते हैं, तो इनका थोड़ा सा उल्टा रहता है। और क्रूज कंट्रोल का लीवर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको मिलता है लीवर, इसके थ्रू आप अपने स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ये तो हो गई स्टीयरिंग के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको हैजल का स्विच, ये इसके एसी के वेंट्स, यहाँ पे आपको 10.1 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको Android Auto, Apple CarPlay, 4 speakers, 2 tweeters आपको मिलते हैं, ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिलता है एमजी एस्टर में। बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे दी गई है। बाकी इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिलता है, वॉइस असिस्टेंट भी आपको मिलता है, जिससे कि आप सनरूफ वगैरह को ओपन कर पाओगे। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सारे बटन दिए गए हैं इस टच इंफोटेनमेंट के और एसी से रिलेटेड। यहाँ पे आपको 12 का चार्जिंग आउटलेट, बगल में दो यूएसबी पोर्ट, यहाँ पे कुछ स्पेस, और ये इसका सीवीटी ट्रांसमिशन, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक पावर ब्रेक, बगल में ऑटो होल्ड का बटन, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स, और उसी के पीछे आपको मिलता है आर्मरेस्ट, यहाँ पे भी आपको डीप स्टोरेज देखने को मिलता है, पूरा लेदर फिनिश के साथ में। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाएगा। ऊपर देखेंगे यहाँ पे आपको कुछ ऐसी कार्बन फिनिश, यहाँ पे आपको रेड कलर के एसेंट इसके एसी वेंट्स में, manual day night IRVM, sun visor में इधर आपको मिरर मिलेगा कवर के साथ में। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको सेम देखने को मिल जाता है। यहाँ सेंटर में भी आपको बहुत सारे बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको सनरूफ का बटन, पहले आप इसके ब्लाइंड को ओपन करेंगे, सेपरेट बटन आपको मिलते हैं ब्लाइंड का और ग्लास खोलने का। उसी के बगल में आप देखेंगे यहाँ पे आपको ग्लास खोलने का बटन मिल जाता है। अब चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। और साइड में आपको लाइट्स के भी कंट्रोल दिए गए हैं, यहीं से आप इसके लाइट्स वगैरह को ओपन कर पाएंगे। एलईडी लाइट्स रहती हैं। एंड विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाओगे ट्रैफिक में। ये तो हो गई पूरे Interior की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी Features और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, brake assist, central locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, engine immobiliser, traction control और यहाँ पे आपको मिलते हैं दो एयरबैग्स। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सिक्स एयरबैग देखने को मिल जाएंगे। अब चलिए बात करते हैं मेन चीज इसकी प्राइसिंग की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके ब्लैक स्टॉर्म एडिशन को चौदह लाख अड़तालीस हज़ार एक्स शोरूम प्राइस है और लगभग पंद्रह लाख चौंसठ हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। अगर आप सीवीटी लेंगे जैसे कि आपके सामने खड़ी है, पंद्रह लाख सतहत्तर हज़ार एक्स शोरूम और लगभग अट्ठारह लाख बीस हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी MG Astor black storm edition. कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।